और उतराखंड दौरे पर पहुंचे हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल वहाँ पर चुनाव कर चार वो कर रहे हैं वहाँ पर एक रोट शो भी उन्होंने किया रोट शो कि ये तस्वीरें देखिए और उतराखंड दौरे पर हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल चुनाव पर चार वो कर रहे हैं क्या वादे उन्होंने उतराखंड की जनता से किये क्या बातें कहीं आपको सुनवाते हैं तो आज मैं ये ऐलान करने आया हूं कि आमादमी पार्टी की सरकार बनेगी तो दिल्ली की तरश पे यहां पे भी तीर्थ्यात्रा योजना चालू करेंगे और उतराखंड के सभी लोगों को अयुद्या जी के फ्री में दर्शन कराएंगे आना जाना रहना खाना पीना सब मुफ्त होगा एसी ट्रेन से ले जाएंगे एसी होटल में ठहराएंगे ताकि सब लोग सहूलियत के साथ कमफर्ट के अंदर अयुद्या जी के दर्शन करके आ सकें इसके साथ साथ अपने मुस्लिम भाई भी हैं उनके लिए अजमेर शरीफ का प्रावधान रखेंगे और जो अपने सिख भाई हैं उनके लिए करतारपुर साहब का जो अभी शुरू हुआ है दो दिन पहले उसका प्रावधान रखेंगे उनको वहाँ पे फ्री में दर्शन करा के आएंगे आयुशमान योजना एक बहुत बड़ा स्कैंडल है इस वक्त मेरा मकसद दूसरों की बुराई करना नहीं है दूसरों की कम्या निकालना नहीं है मेरा मकसद है एक पॉजिटिव एजेंडा शुरू करना आयुशमान योजना के तहट एक आप सर्वे करा लीजिए एक आप रिपोर्ट जा रहे है उत्रा खंड के अंदर आयुशमान योजना में कितने लोगों ने इलाज कराया आप एक सर्वे करा लीजिए नमबर एक धिल्ली के अंदर हमने अईश्मान योजना तो ये कहते हिए बहु Armenian जिसके पास चाहिए होगा पांच लाक रूपय तक का उसका कोई फलानी फलानी बिमारी का एलाजुचा है आपका अगर किसी बिमारी में 60-70 लाख रुपए का भी खर्चा आएगा दिली सरकार मुफ्ति इलाज करती है तो फिर आपका आई उश्मान की क्या अजरू है